नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Mucaine gel के बारे में। Mucaine gel का उपयोग कब किया जाता है, इसके फ़ायदे क्या हो सकते हैं और नुकसान या साइड इफ़ेक्ट क्या देखने को मिल सकते हैं, साथ ही साथ इसका कितनी मात्रा में उपयोग किया जाता है वो इस वीडियो में हम बात करेंगे। मैं हूं आपका दोस्त प्रजापति विकास, आप देख रहे हैं जैनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल। चलिए बात करते हैं Mucaine gel के बारे में। दोस्तों, Mucaine gel मार्केट में अलग-अलग फ्लेवर में आती है। पहला जो इसका फ्लेवर होता है मिंट फ्लेवर में ये आती है और दूसरी जो Mucaine gel आती है वो ऑरेंज फ्लेवर में आती है। अलग-अलग फ्लेवर में मार्केट में ये मिलती है। और ये जो Mucaine gel है ये एक Anaesthetic antacid gel है, यानी Anaesthetic मतलब शरीर में अगर किसी भी भाग को सुन्न करने के लिए Anaesthetic gel जो है दी जाती है। साथ ही साथ Antacid भी है, यानी एंटी टू एसिड, acidity को ये कम करती है। तो चलिए बात करते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखेगा। चलिए बात करते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। जब भी आप, अ, कुछ ऐसा बाहर का फूड खाते हैं, खाना खाते हैं या मसालेदार सब्जियां खा लेते हैं, खाना खाते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, आपके पेट में बदहजमी हो जाती है, acidity हो जाती है। और उसकी वजह से क्या होता है कि जब ज़्यादा acidity होगी तो क्या होगा, पेट में अल्सर भी हो सकते हैं, सीने में जलन भी हो सकती है। तो इस Mucaine gel का उपयोग कब करेंगे, जब पेट में acidity हो जाती है, एसिड की मात्रा बढ़ जाती है और उसकी वजह से पेट में जलन होने लगती है, दर्द होने लगता है, तो उसके इलाज में Anaesthetic antacid gel जो कि Mucaine gel है ये उपयोग की जाती है। इसके अलावा इसका दूसरा उपयोग गर्ड के इलाज में किया जाता है। गर्ड यानी गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज़, यानी आपके पेट में जो खाना होता है वो वापस बाहर निकलता है मुंह के थ्रू, तो उससे क्या होगा, आहार नाल में जलन होने लगेगी, दर्द होने लगेगा। तो गर्ड के इलाज में भी Mucaine gel का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा ये जेल अगर सीने में जलन होने लगती है तो सीने की जलन को दूर करने के लिए भी Mucaine gel का उपयोग किया जाता है। अब देखिए सीने में जलन क्यों होगी, क्योंकि आपके पेट में जो खाना है वो खाना वापस बाहर निकलता है, ऊपर की तरफ आता है, तो उससे आपको ऐसा लगने लगता है कि आपके सीने में जलन हो रही है और जो जलन होती है वो आहार नाल में होती है। तो सीने की जलन को दूर करने के लिए भी ये Mucaine gel का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा Mucaine gel का उपयोग पेट में अगर अल्सर हो जाते हैं तो अल्सर के उपचार में ये Mucaine gel दी जाती है। पेट में अल्सर किस लिए होते हैं दोस्तों, इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके पेट में अगर acidity हो गई है, एसिड की मात्रा ज़्यादा बन रही है, तो उसकी वजह से पेट के अंदर जो एक लेयर होती है वो लेयर नष्ट हो जाती है, डैमेज हो जाती है और उसकी वजह से पेट में अल्सर हो सकते हैं, ब्लीडिंग भी स्टार्ट हो सकती है। तो सीने में जलन को रोकने के लिए और पेट में अगर अल्सर हो रहे हैं तो अल्सर के उपचार में mucaine gel का उपयोग किया जाता है। ये जो सारे उपयोग है दोस्तों, पेट में अगर मान लीजिए अल्सर हो रहे हैं, acidity हो रही है या गर्ड हो गया है, बदहजमी हो गई है, तो उसके इलाज में mucaine gel दी जाती है। इसमें Anaesthetic मेडिसिन है जो किसी पर्टिकुलर पार्ट को सुन्न करती है ताकि वहाँ पर दर्द नहीं होगा, और इसके अंदर Antacid है जो acidity को कम करता है। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। Mucaine gel का उपयोग कितनी मात्रा में करना चाहिए। Mucaine gel anaesthetic medicine है, साथ ही साथ Antacid मेडिसिन भी है। इसका उपयोग खाना खाने से 15 मिनट पहले किया जाता है ताकि जब भी आप खाना खाओगे उस टाइम दर्द नहीं होगा। पेट में जो दर्द होता है अल्सर की वजह से या acidity की वजह से, तो वो दर्द नहीं होगा। इसका उपयोग दिन में 4 बार किया जा सकता है। ज़्यादा अच्छा रहेगा आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका उपयोग करें। 1 या 2 चम्मच आप Anaesthetic जो मेडिसिन है mucaine gel, इसको लेकर आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो बिना वाटर के साथ डाइल्यूट किए। अगर ज़रूरत हो तो आप पानी के साथ भी इसका उपयोग कर सकते हो। अब देखिए दोस्तों, ये जो मेडिसिन है ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन की दवाई है, यानी आप इसको डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही यूज़ कर सकते हैं, बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ नहीं करना है। और इस कंटेनर को आपको टाइटली क्लोज करके रखना है और ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पर ये बच्चों की पहुँच से दूर रहे। अब बात करते हैं mucaine gel के बारे में, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हमें देखने को मिल सकते हैं या नुकसान देखने को मिल सकते हैं। Mucaine gel के उपयोग करने के बाद या तो कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, कब्ज जैसी समस्या जो है देखने को मिल सकती है, या फिर डायरिया हो सकता है, दस्त हो सकती है। इसके अलावा एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है। कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको इसकी वजह से एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, तो उनको इसका उपयोग नहीं करना है और डॉक्टर से सलाह लेनी है। और इसके अलावा चेहरे पर, अ, फ्लशिंग हो सकती है, लालिमा हो सकती है, ईयर में लालिमा हो सकती है, गर्दन में लालिमा हो सकती है। तो ये कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। आप सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन नहीं लेनी है। यूज़ करने से पहले एक बार फार्मासिस्ट या डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो आप सभी को समझ में आ गया होगा mucaine gel का उपयोग कब किया जाता है, फ़ायदे, नुकसान और कितनी मात्रा में उपयोग करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।